हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel S S classes by Saqib Ahmad में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के 6 लाख शिक्षकों के e service book के विषय में आई बहुत बड़ी जानकारी की। तो आप लोगों का e service book का जो है यहाँ पे ऑनलाइन लिखा जाना है और इसको लेकर के अगर बात करिएगा तो आप लोगों के लिए e service book लिखने के लिए जो है यहाँ पर आ, एक कमेटी का गठन हुआ है और उस कमेटी के द्वारा ही आप जितने भी बिहार में बहाल शिक्षक है, चाहे आप नियमित शिक्षक हो, नियोजित शिक्षक हो, विशिष्ट शिक्षक हो या BPSC से बहाल शिक्षक हो, सभी शिक्षकों का जो है यहाँ पे ऑनलाइन e service book लिखा जाएगा। उसी के क्रम में आज थोड़ी देर पहले एक पत्र जारी हुआ है। हम लोग इस video में पूरे डिटेल्स में उस पत्र को देखेंगे। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप लोग को डिटेल्स में उस पत्र को दिखाते हैं जिसमें सारी जानकारी आप लोग को दिया गया है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप लोग इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिए। आप लोग जो ये पत्र देख रहे हैं ये है बिहार सरकार शिक्षा विभाग और आदेश यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शिक्षा विभाग का जो ये आदेश है इसका आ, सुबोध कुमार चौधरी का हस्ताक्षर है। और यहाँ पे अगर बात करिएगा पत्रांक की तो तेईस सौ बत्तीस है, दिनांक पच्चीस दस दो हज़ार चौबीस, यानी कि आज थोड़ी देर पहले जो है यह लेटर जारी हुआ है जिसमें सारा डिटेल्स दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं विभाग अंतर्गत कन्या उत्थान योजना के निगरानी एवं अनुश्रवण हेतु श्री बैद्यनाथ यादव भारतीय प्रशासनिक सेवा सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना को वरीय प्रभारी पदाधिकारी नामित किया जाता है। दूसरा जो यहाँ पर है कि शिक्षा विभाग अंतर्गत सभी तरह के शिक्षकों की e service book के प्रगति के कार्यों की निगरानी एवं अनुश्रवण हेतु श्री विनायक मिश्र निदेशक मध्याह्न योजना मध्याह्न भोजन योजना को वरीय प्रभारी पदाधिकारी तथा श्री रविशंकर सिंह अपर राज्य परियोजना निदेशक बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को कनीय प्रभारी पदाधिकारी नामित किया जाता है। माननीय मंत्री शिक्षा विभाग का अनुमोदन प्राप्त है। यानी कि आप लोग का जो ये e service book लिखा जाना है उसमें यहाँ पर दो यहाँ पे भारतीय आईएएस जो है श्री विनायक मिश्र को बनाया गया है जो कि निदेशक मध्याह्न भोजन योजना के है और उनको जो है वरीय पदाधिकारी बनाया गया है। वहीं श्री रविशंकर सिंह जो कि अपर राज्य परियोजना निदेशक है उनको बिहार शिक्षा परियोजना परिषद का कन्या प्रभारी पदाधिकारी नामित किया गया है और इसको लेकर के माननीय शिक्षा मंत्री का जो है यहाँ पे अनुमोदन प्राप्त है। आप लोग पत्रांक दिनांक पहले ही देख चुके हैं, सुबोध कुमार चौधरी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इनका हस्ताक्षर आप लोग को नीचे देखने को मिलेगा। इससे यहाँ पर आप लोग का स्पष्ट हो गया कि आप लोग का जो e service book लिखने का क्रियाकलाप है वो अब आप लोग का बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। और इस e service book आप लोगों को जो लिखना है उसमें जो BPSC से बहाल शिक्षक है और साथ ही साथ जो नियोजित शिक्षक है और जो नियमित शिक्षक है उनको उनका जो है डाटा अपलोड करना पड़ेगा। वहीं अगर जो विशिष्ट शिक्षक बनते हैं या फिर जिन्होंने सक्षमता परीक्षा हेतु फॉर्म डाला है, भले ही पास नहीं किए हों या फिर आने वाले समय में वो ज्वाइन नहीं करते हैं, तो उनका जो है डाटा पहले से शिक्षा विभाग के पास है, तो वो वहाँ से कलेक्ट करके आप लोग का e service book तैयार हो जाएगा। बाकी अन्य जितने भी प्रकार के शिक्षक हैं, नियोजित, नियमित और BPSC, उन सभी को जो है अप्लाई करना पड़ेगा और उसमें जो है सारा का सारा जो डाटा है वो वहाँ पे उनके द्वारा डाला जाएगा। उनका जो है शैक्षणिक से लेकर के प्रशैक्षणिक, साथ ही साथ उनका जो है आइडेंटिटी कार्ड जो है वो सभी, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, ये सभी उनको जो है उसमें डालना पड़ेगा और उसके बाद उनका जो है e service book बनेगा। इसमें जो है जो सक्षमता पास हैं या फिर जो सक्षमता का परीक्षा दिए हैं वो इससे जो है उनको जो है छुटकारा मिलेगा, उनको अप्लाई नहीं करना होगा। हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel S S classes by Saqib Ahmad में। अभी के इस video में हम लोग बात कर रहे हैं बिहार के 6 लाख शिक्षकों के e service book के विषय में आई बहुत बड़ी जानकारी की। तो आप लोगों का e service book का जो है यहाँ पे ऑनलाइन लिखा जाना है और इसको लेकर के अगर बात करिएगा तो आप लोगों के लिए e service book लिखने के लिए जो है यहाँ पर आ, एक कमेटी का गठन हुआ है और उस कमेटी के द्वारा ही आप जितने भी बिहार में बहाल शिक्षक है, चाहे आप नियमित शिक्षक हो, नियोजित शिक्षक हो, विशिष्ट शिक्षक हो या BPSC से बहाल शिक्षक हो, सभी शिक्षकों का जो है यहाँ पे ऑनलाइन e service book लिखा जाएगा। उसी के क्रम में आज थोड़ी देर पहले एक पत्र जारी हुआ है। हम लोग इस video में पूरे डिटेल्स में उस पत्र को देखेंगे। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप लोग को डिटेल्स में उस पत्र को दिखाते हैं जिसमें सारी जानकारी आप लोग को दिया गया है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ और आप लोग इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिए। आप लोग जो ये पत्र देख रहे हैं ये है बिहार सरकार शिक्षा विभाग और आदेश यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं शिक्षा विभाग का जो ये आदेश है इसका आ, सुबोध कुमार चौधरी का हस्ताक्षर है। और यहाँ पे अगर बात करेगा पत्रांक की तो 2332 है, दिनांक 25/10/2024, यानी कि आज थोड़ी देर पहले जो है यह लेटर जारी हुआ है जिसमें सारा डिटेल्स दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं विभाग अंतर्गत कन्या उत्थान योजना के निगरानी एवं अनुश्रवण हेतु श्री बैद्यनाथ यादव, भारतीय प्रशासनिक सेवा सचिव, शिक्षा विभाग बिहार, पटना को वरीय प्रभारी पदाधिकारी नामित किया जाता है। दूसरा जो यहाँ पर है कि शिक्षा विभाग अंतर्गत सभी तरह के शिक्षकों की e service book के प्रगति के कार्यों की निगरानी एवं अनुश्रवण हेतु श्री विनायक मिश्र निदेशक मध्याह्न योजना मध्याह्न भोजन योजना को वरीय प्रभारी पदाधिकारी तथा श्री रविशंकर सिंह अपर राज्य परियोजना निदेशक बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को कनीय प्रभारी पदाधिकारी नामित किया जाता है। माननीय मंत्री शिक्षा विभाग का अनुमोदन प्राप्त है। यानी कि आप लोग का जो ये e service book लिखा जाना है उसमें यहाँ पर दो यहाँ पे भारतीय आईएएस जो है श्री विनायक मिश्र को बनाया गया है, जो कि निदेशक मध्याह्न भोजन योजना के है और उनको जो है वरीय पदाधिकारी बनाया गया है। वहीं श्री रविशंकर सिंह जो कि अपर राज्य परियोजना निदेशक है, उनको बिहार शिक्षा परियोजना परिषद का कन्या प्रभारी पदाधिकारी नामित किया गया है और इसको लेकर के माननीय शिक्षा मंत्री का जो है यहाँ पे अनुमोदन प्राप्त है। आप लोग पत्रांक दिनांक पहले ही देख चुके हैं, सुबोध कुमार चौधरी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इनका हस्ताक्षर आप लोग को नीचे देखने को मिलेगा। इससे यहाँ पर आप लोग का स्पष्ट हो गया कि आप लोग का जो e service book लिखने का क्रियाकलाप है वो अब आप लोग का बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। और इस e service book आप लोगों को जो लिखना है उसमें जो BPSC से बहाल शिक्षक है और साथ ही साथ जो नियोजित शिक्षक है और जो नियमित शिक्षक है उनको उनका जो है डाटा अपलोड करना पड़ेगा। वहीं अगर जो विशिष्ट शिक्षक बनते हैं या फिर जिन्होंने सक्षमता परीक्षा हेतु फॉर्म डाला है, भले ही पास नहीं किए हों या फिर आने वाले समय में वो ज्वाइन नहीं करते हैं, तो उनका जो है डाटा पहले से शिक्षा विभाग के पास है, तो वो वहाँ से कलेक्ट करके आप लोग का e service book तैयार हो जाएगा। बाकी अन्य जितने भी प्रकार के शिक्षक हैं, नियोजित, नियमित और BPSC, उन सभी को जो है अप्लाई करना पड़ेगा और उसमें जो है सारा का सारा जो डाटा है वो वहाँ पे उनके द्वारा डाला जाएगा। उनका जो है शैक्षणिक से लेकर के प्रशैक्षणिक, साथ ही साथ उनका जो है आइडेंटिटी कार्ड जो है वो सभी, जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, बैंक अकाउंट हो गया, ये सभी उनको जो है उसमें डालना पड़ेगा और उसके बाद उनका जो है e service book बनेगा। इसमें जो है जो सक्षमता पास हैं या फिर जो सक्षमता का परीक्षा दिए हैं वो इससे जो है उनको जो है छुटकारा मिलेगा, उनको अप्लाई नहीं करना होगा।